solve the differential equation x dy minus y dx is equal to square root of x square plus y square dx तो इसमें जो एक जो है class 12 mathematics से लिया गया है तो इसको जो है हम यहाँ पे solve करेंगे तो यहाँ पे जो है x dy minus y dx is equal to square root of x square plus y square dx है इसको हम एक बार फिर से लिख देते हैं तो यहाँ लिखा और फिर जो है हम इसमें क्या करेंगे कि dy वाले जो हैं उनको एक side और dx वालों को एक side कर देंगे यानके हम जो है left side में x dy को रखेंगे और y dx जो है इसे right side में ले आएंगे square root of x square plus y square के तरफ वाले dx की तरफ करेंगे side change करेंगे और फिर next step में जो है हम dx को common ले लेंगे right side में से तो हम इसलिए कर रहे हैं कि dy by dx की terms में इसको change किया जा सके तो इस तरह से इसको लिखा तो यहां पर dx को common लेने से अंदर bracket में आया y plus में square root of x square plus y square और यहां dx आ गया अब दोनों साइड जो है dx से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आया यह dy by dx हो गया और जो है dy by dx जो है वो हो जाएगा आपका y plus में square root of x square plus y square upon में x और यह वाला dx इदर आ गया तो dy by dx होगा y plus में square root of x square y plus y square upon में x अब जो है इस differential equation को हमने चेक करना है क्या है देखने में जो है homogeneous लग रही है तो homogeneous का चेक करते हैं तो हम जो है right side वाला जो function है y plus में square root of x square plus y square upon में x उसको जो है हम function f x, y मान लेते हैं और जो है अब इसका f lambda x, lambda y पे इसको चेक करते हैं कि यह किस तरह से है तो जहाँ जहाँ x है वहाँ पर हम lambda x रखेंगे और जहाँ y है वहाँ पर lambda y रखेंगे तो y की जगा lambda y है x square की जगा x का square यानके lambda square x square आ गया और lambda square y square y की square की जगा इसी तरह x की जगा नीचे lambda x आ गया अब square root वाले में से lambda square common के बाहर निकलेंगे तो lambda आ जाएगा जो कि lambda y और इसमें से common ले ले लेंगे lambda तो यहां आ गया y plus में square root of x square plus y square नीचे lambda x है तो यह lambda से lambda cancel पर हो सकता है या इसको ऊपर ले जाएंगे तो lambda की पावर 1-1 के रूप में भी लिखा जा सकता है तो यह हो गया आपका y square y जो है y plus में square root of x square plus y square upon में x और lambda 1-1 जो है जिरो हो गया तो lambda 0 और यह जो आपको दिया था y plus में square root of x y plus y square upon x जो f x, y के equal हमने पहले माना था तो इसका मतलब यह हुआ कि यह जो है function f x y यह एक homogeneous function है और जिसके degree जो है वो 0 है क्योंकि lambda के पावर 0 है तो यह 0 degree का homogeneous function है इसका मतलब जो equation हमारे को दी हुई है वो पूरी equation जो है homogeneous differential equation है और homogeneous differential equation को solve करने के लिए हमारे को वी जो है y जो है उसको वी की term में इस तरह से लिखना था y is equal to vx तो उसके लिए हम इसको लिखेंगे तो homogeneous differential equation को इसी तरह से solve किया जाता है कि उसमें y को जो है वो vx के जो है उसको फिर differentiate करते हैं और जो है इसकी y की value और जिसको y की value को differentiate करके जो value हम निकालते हैं उसको जो है इसमें equation 1 में हम जो है फिर उसको place कर देंगे और उसका जो format जो है वो change कर देंगे तो यहाँ पर जो क्योंकि equation 1 differential equation थी तो हम जैसे अभी discuss कर रहे थे कि इसको जो है हम लिख सकते हैं इसमें y की value जो है वो vx रखी जाएगी तो v y is equal to v x रखेंगे और फिर इसको differentiate करते हैं x के respect में तो हमारे पास जो है dy upon dx आएगा और उसमें left side में और right side के v x का differentiation करेंगे तो हमारे पास जो है आएगा d यह जो है left side का तो हुआ dy by dx और जो है अब v को जो है आप constant मानके x का differentiation करेंगे तो यह हो जाएगा v into 1 जो की v के equal हुआ और फिर x को constant मानके v का करेंगे तो x dv upon में dx आगया अब आपको क्या करना है कि y की value जो है y is equal to v x और dy upon में dx की जो value है जो v plus में x dv upon में dx के equal है इसको substitute करना है equation 1 में यानि के dy by dx की value की जगा v plus में x dv upon dx लिखना है और जहाँ जहाँ y है महाँ पर हमारे को v x लिखना है तो इसको जो है substitute कर देंगे तो हमारा equation 1 जो है वो change होके इस तरह से लिखी जा सकती है तो dy by dx की जगा हमने लिखा v plus में x dv upon dx और जो है आपका y है इसकी जगा vx आ जाएगा और इस तरह से vx लिखा और जब square root के नीचे x square तो as it is लिखेंगे लेकिन y square की value हो जाएगी v square x square और नीचे जो है x उसको as it is लिख देंगे अब आप देख रहे हैं जो square root वाली में दो terms है इनमें से x common x square common लेंगे जो बाहर आके x बन जाएगा और तो vx वाले x को भी common लेंगे तो x बाहर आ गया और bracket में बचा v plus में square root of one plus v square और नीचे वाले x से उपर वाले x cancel हो जाएगा तो इस तरह से right side में जो होगा वो हो जाएगा v plus में square root of one plus v square तो left side में जो भी था उ cancel हो जाएगा तो इस तरह से पहले हम इसको लिख जाते हैं v plus में x dv upon dx equal to v plus में square root of one plus v square ये v से v cancel हो गया तो इस तरह से हमारे पास x dv upon dx जो है वो आया है square root of one plus v square के equal तो इसको इस तरह से हमने यहां पे show करेंगे अब हमें क्या करना है कि v वाली जो terms हैं उनको एक सैड और x वाले terms को दूसरी साइड रखेंगे तो dv के नीचे आ गया one plus में v square का square root और dx उपर नीचे x जो है ये right side में आ गये अब दोनों side का हम integration कर देंगे तो हमारा equation जो है वो solve हो जाएगी तो दोनों side का integration करेंगे तो इधर जो है इस तरह से इसको लिखना है हमारे को integrating both side तो उस में जो है हमारे को जो है अब हमारा जो है ये equation है वो change होके इस तरह से हम इसको लिखेंगे integration का sign लगा के तो यहाँ पर यह integration का sign one upon में square root of one plus v square और dv जो है यहाँ पर लिख दिया और जो है आपका दूसरी side right side उसका integration का sign one upon max और यह into dx होगे तो अब जो है इसको square root of one plus v square का जो integration होता है वो होगा log mode v plus square root of one plus v square और इसका जो है इस तरह से लिखेंगे और जो है one upon में x का integration जो है वो हो जाएगा log mode x तो एक constant जो है टर्म वो यहाँ लिखने है जिसे हम log की term में लिखेंगे log mode of constant c इस तरह से आप लिखेंगे तो log हमने इसलिए लिखेंगे सारी log की term में है तो इस तरह से log use कर लेने से c जो है इनके साथ ही आ जाएगा तो यह log x mode x plus में log mode c जो है यह plus का sign है तो log के properties से यह multiply हो जाएगे log mode of xc हो जाएगा अब दोनों साइटों को compare करते हैं तो आपके पास आएगा mode of v plus में square root 1 plus v square और right side में हो जाएगा mode of xc तो अब mode के sign को हटाने के लिए यहां पर हम plus minus का sign जो है right side में लगा देंगे तो यह हो जाएगा v plus square root of 1 plus v square और इधर equal to plus minus के xc आजाएगा अब जो है आपके पास आपको क्या करना है कि v को जो है वो v की value जो है वो y upon में x है क्योंकि y is equal to v x है तो v जो वो y upon में x हो गया तो v की जगा y upon में x place करेंगे और यहां पर जो है यह हो गया 1 plus में y square upon में x square और equal to plus minus xc आजाएगा अब जो square root के नीचे जो है x square है उसको calcium लेते हैं तो यह हमारे पास इस तरह से इसको लेंगे तो यह हो जाएगा x square plus y square का square root पूरे का यह हो जाएगा तो नीचे जो x square का square root से निकल के बाहर x आजाएगा और उपर हमारे पास यह square root of x square plus y square और नीचे x आजाएगा तो यह इस तरह से लिखेंगे और equal to plus minus xc अब x को से जो है दोनों सेट multiply कर देंगे तो यह जाएगा y plus में square root of x square plus y square equal to plus minus x square c अब plus minus के c को जो है हम एक अलग constant मान कर भी इसको सिरफ c की रूप में भी लेख सकते हैं इस तरह से यह हुआ y plus में square root of x square plus y square और जो है एक equal to यह हो गया x square और एक other constant capital c करके लिख देने तो c x square हो जाएगा तो यहाँ पर जो है capital c जो है यह plus minus के small c के equal है उमीदा आपको यह वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा इसी तरह के और वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल दमैस गुरुदेव को सब्सक्राइब करें बैल आइकन दगाए और प्लेलिस्ट में जाके बाकी वीडियो को भी आप देख सकते हैं